चलिए आज हम करेंगे क्लास ट्वेल्थ मैथ्स का चैप्टर इंटीग्रल्स का एक्सरसाइज 7.2 का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। काफी इजी क्वेश्चन है, ठीक है। हमने यहाँ पर जो ये क्वेश्चन को सॉल्व करना है, यहाँ पर हमने इस क्वेश्चन को सब्स्टिट्यूशन मेथड लगा करके सॉल्व करना है, ठीक है। तो यहाँ पर जो भी हम इंटीग्रेशन करेंगे वो हम सब्स्टिट्यूशन मेथड से करेंगे। अभी देखिए यहाँ पर जो ये फंक्शन है इसका डायरेक्टली इंटीग्रेशन करना थोड़ा सा मुश्किल है, तो हम इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई करेंगे। हम सब्स्टिट्यूशन मेथड लगा करके इसको सिंप्लीफाई करेंगे, तब इसका इंटीग्रेशन करेंगे, ठीक है। तो हमने इंटीग्रेशन करना है two x upon one plus x square का विद रिस्पेक्ट टू एक्स, इसलिए यहां पर dx लिखा हुआ है। हम क्या करेंगे, हम वन प्लस एक्स स्क्वायर को t सपोज कर लेंगे, ठीक है। तो लेट करते हैं हम वन प्लस एक्स स्क्वायर को t, तो हमने इसको सब्स्टिट्यूट कर दिया t। अब हम इस इक्वेशन का ना with respect to x differentiation करेंगे, तो लिखते हैं differentiation with respect to x, ठीक है। तो हमने इसका with respect to x differentiation करना है, तो वन का डिफरेंशिएशन हो जाएगा जीरो, क्योंकि वन कांस्टेंट है तो इसका डिफरेंशिएशन हो जाएगा जीरो। फिर है प्लस एक्स स्क्वायर का डिफरेंशिएशन होता है टू एक्स, ठीक है। हमने इस साइड का एक्स के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएशन किया है तो यहां पर आएगा dx। अब t का डिफरेंशिएशन करेंगे तो आएगा dt, ठीक है। तो ये हमारे पास में हो गया two x dx is equals to dt। अब यहां पर हमारे पास में आ गया two x d x equals to d t। अब हमने ढूंढना है क्या यहां पर टू एक्स डी एक्स है, तो हमने देखा यहां पर टू एक्स डी एक्स है, तो हम टू एक्स डी एक्स को dt यहां पर सब्स्टिट्यूट कर देंगे, ठीक है। तो टू एक्स डी एक्स हमारा हो जाएगा, टू एक्स डी एक्स हमारा हो जाएगा dt, अपॉन में हमारे पास में है one plus x square, one plus x square को हमने टी सपोज किया है तो इसकी जगह पर आएगा टी, ठीक है। अब देखिए हम इसको लिखेंगे integration of one upon t and यहां पर dt तो है ही है। आपने याद रखना है, आपने याद रखना है कि जब हम इंटीग्रेशन करते हैं, इंटीग्रेट करते हैं वन अपॉन एक्स को विद रिस्पेक्ट टू एक्स तो आता है लॉग मॉड एक्स, ठीक है। तो हम इस फॉर्मूले से integration of one upon t with respect to t इसको हम लिखेंगे लॉग मॉड टी, ठीक है। तो देखिए हमने इसका इंटीग्रेशन कर लिया, तो अब हम यहां पर लगाएंगे सी, हम लगाएंगे कोएफिशिएंट ऑफ इंटीग्रेशन को यहां पर, ठीक है। सी को यहां पर हमने लगाना होता है। तो जब हम फंक्शन का इंटीग्रेशन कर लेते हैं तो लास्ट में हम सी को लगा लेते हैं। तो देखिए यहां पर हमारे पास में जो फॉर्मूला है integration of one upon x d x, जो कि होता है लॉग मॉड एक्स, इस फॉर्मूले से हमने integration of one upon t d t को यहां पर लिख लिया लॉग मॉड टी, ठीक है। तो इस फॉर्मूले से हमारे पास में आ गया log mod t plus c। अब यहां पर है लॉग अब यहाँ पर है मॉड, अब यहाँ पर है t। अब देखिए t हमारा है वन प्लस एक्स स्क्वायर, तो t की जगह पर आएगा वन प्लस एक्स स्क्वायर, ठीक है, प्लस सी। आपने क्वेश्चन को t में नहीं छोड़ना है क्योंकि हमारा जो फंक्शन है वो x में है, तो इसका इंटीग्रेशन भी x में आएगा, तो t में हमने इंटीग्रेशन नहीं करना है, तो t का वैल्यू हमने वापस से यहाँ पर सब्स्टिट्यूट कर लिया वन प्लस एक्स स्क्वायर, जो कि यहाँ पर हमारे पास में है। तो यहाँ पर हमारे पास में इस फंक्शन का इंटीग्रेशन आ गया log mod one plus x square plus c, तो ये आ गया हमारे फर्स्ट क्वेश्चन का फाइनल आंसर।